Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लेकर आई हूँ holi special veg thali की रेसिपी। आप इसे होली पर बना सकते हो, वैसे भी घर में बना सकते हो, किसी भी फेस्टिवल पर बना सकते हो। हमने इसमें जो भी सब्जियाँ बनाई है ना, वो मोस्टली घरों में त्यौहार पर बनती हैं, क्योंकि ये सब्जियाँ बहुत कॉमन होती हैं। और हमने जो भी मसाले यूज़ किए हैं ना, किचन के रेगुलर मसाले हैं, बस बनाने का जो तरीका होता है ना वो थोड़ा सा अलग होता है, वो मसालों को यूज़ करने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है। हमने इसमें जितनी भी चीज़ें बनाई है ना, आप जो भी ट्राई करेंगे, चाहे पूरी थाली बनाएं या चाहे कोई एक या दो चीज़ बनाएं, आपको पसंद ज़रूर आएगी। तो आप इस होली इस veg thali को अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो सबसे पहले हम बनाएंगे टमाटर aloo ki sabji के लिए। तो यहाँ हमने लिए हैं चार टमाटर, मीडियम साइज़ के टमाटर थे, रफली कट कर लिए हैं। हरी मिर्च अदरक ले लिया है बारीक कटा हुआ। यहाँ हमने एक चम्मच काली मिर्च और आधा चम्मच लौंग ली है, जिसे हमने दरदरा कूट कर तैयार कर लिया है। तो यह पहले से कर लेना तो इजी रहेगा आपका काम। यहाँ ये हमने लिए हैं चार बड़े उबले हुए आलू। कढ़ाई में आपको लेना है ऑयल, तो यहाँ जाएगा आपका तीन से चार चम्मच ऑयल। और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा, इसमें आपको डालना है आधा चम्मच जीरा। और हमने यहाँ पर एक दो तेज पत्ता लिया है, उसे आप इस तरीके से बीच में तोड़ के डाल देना। और ये सभी चीज़ें डालते वक्त ना आप फ्लेम को लो रखना, तो ये अच्छे से भुननी चाहिए। तीन से चार पिंच हींग, हींग का फ्लेवर आलू की सब्ज़ी में बहुत अच्छा आता है। और हरी मिर्च और अदरक भी डाल देते हैं। अब इन चीज़ों को आपको लो फ्लेम पर हल्का सा गुलाबी होने तक भूनना है। यदि आपको अदरक पसंद नहीं है ना तो आप अदरक स्किप कर सकते हो, वरना अदरक जब इस तरीके से ऑयल में फ्राई हो जाता है ना तो उसके कच्चेपन का टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आता है। और यहाँ पर ये चीज़ें भुनकर तैयार हो गई हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और जो टमाटर हमने काट के रखे हैं ना वो इसमें डाल देते हैं। मेरे पास में चार छोटे टमाटर थे इसलिए मैंने इतने लिए हैं। आप चाहें यदि आपके पास बड़े टमाटर हैं तो फिर आप दो ले सकते हैं। अब आपको इसे पकाना है, आपको इसे ओवर कुक नहीं करना है, यानी कि टमाटर पक जाए बट वो दिखना चाहिए, मैश नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर टमाटर को पकने के लिए छोड़ देते हैं, फ्लेम को कर देना मीडियम टू लो। अब यहाँ पर आपको एक कोई पैन या कढ़ाई कुछ भी ले लेना, उसमें आपको डालना है एक चम्मच बेसन। अब यहाँ पर हम बेसन का यूज़ क्यों कर रहे हैं? बेसन सब्ज़ी की थिकनेस को बढ़ाता है। और ऐसा नहीं है बेसन डालने से सब्ज़ी हैवी हो जाती है, टेस्ट ख़राब होता है, ऐसा कुछ नहीं होता है, ये चीज़ डलती है। तो बेसन को आप हल्का सा गुलाबी होने तक भूनना, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है आपको इसे। और एक चम्मच से ज़्यादा नहीं लेना क्योंकि भूनने के बाद में फूल जाता है। तो बेसन भुनकर तैयार हो गया है और यहाँ पर टमाटर भी हमारे अच्छे से हो गए हैं। तो यहाँ पर टमाटर अच्छे से पककर तैयार हो गए हैं, ऑयल इससे अच्छे से अलग हो गया है। फ्लेम को लो कर देना। काली मिर्च और लौंग जो हमने कूट कर रखा था वो डाल देते हैं, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और कलर के लिए आप यहाँ पर आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं। कलर अच्छा आता है इससे, तीखा ऐसा नहीं होता है इसमें।
और इन चीज़ों को आप लो फ्लेम पर एक दो मिनट तक भून लेना। देखिए मसाले वही हैं, बस तरीका थोड़ा सा अलग रहता है और टेस्ट इसी से अच्छा आता है। जब बनाओगे ना तब आप मुझे खुद ही कमेंट करके बताओगे। तो यहाँ पर ये भुनकर तैयार हो गया है, ऑयल अच्छे से अलग हो गया है। अब जो बेसन हमने भून के रखा था ना वो इसमें डाल देते हैं। और बेसन डालने के बाद में आप इसको हल्का सा मिक्स करना और कुछ सेकंड के लिए आप इसको और भून सकते हैं। फ्लेम को आप मीडियम टू लो रखना। बेसन डालने के बाद में आप देखेंगे हल्का सा ड्राई होने लगता है क्योंकि बेसन टमाटर का मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है। और ध्यान रखिएगा बेसन आपको भून कर ही डालना है, यदि आप कच्चा बेसन डालोगे ना तो वो टेस्ट ख़राब कर देता है। और यहाँ पर ये जो हमने आलू लिए हैं इसे हाथ से मैश करके डाल देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, मतलब इतना होना चाहिए कि थोड़ा सा आलू दिखना चाहिए। तो इन चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और एक दो मिनट तक इसको भी हम भून लेते हैं। फ्लेम को आप मीडियम कर देना और आपको जो भी आलू के थोड़े बड़े टुकड़े लगते हैं उसे आप इस तरीके से हल्का सा मैश कर देना। और ये तो हम आलू टमाटर की सिंपल सब्ज़ी बना रहे हैं। यदि आप इसमें मटर डालना चाहते हैं, सर्दी वाली मटर है तो उबाल कर डालना, और जो फ्रोज़न वाली मटर है वो टमाटर से पहले डालना। तो यहाँ पर अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। देखिए पानी रेगुलर में जैसे आप सब्ज़ी में डालते हो ना, क्योंकि हमने इसमें बेसन डाला है तो हमें थोड़ी तरी ज़्यादा चाहिए, इसीलिए हम इसमें पानी ज़्यादा डालेंगे जो कि बेसन इसको थिक कर देगा। तो अब यहाँ पर इसको हम मिक्स कर लेते हैं और सब्ज़ी में हम डाल देते हैं नमक, स्वाद अनुसार आपको लेना है नमक। अब आप कम से कम इसको 10 से 15 मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पर होने देना। जो ग्रेवी वाली सब्ज़ी होती है ना वो धीमी गैस पर जितना अच्छे से पकती है ना उसका टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। तो 15 मिनट हो गए हैं, सब्ज़ी हो गई है, लेकिन गैस को कम कर देना। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच इसमें जाएगा आमचूर पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच कसूरी मेथी, ऐसे ही हल्का सा क्रश करके डाल देना। और इसमें जाएगा एक चौथाई चम्मच काला नमक, इसीलिए सफ़ेद नमक उस हिसाब से लेना क्योंकि हम काला नमक भी थोड़ा सा इसमें ऐड करते हैं, जो कि टेस्ट को और प्लस करता है। अब इस सब्ज़ी को आपको 2-3 मिनट तक और पकाना है ताकि जो मसाले हमने डाले हैं ना वो भी इसमें पक जाए। तो यहाँ पर ये देखिए सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। ये सब्ज़ी जब ठंडा हो जाएगी ना, थोड़ा सा और थिक हो जाएगी, तो हम यहाँ पर पूड़ी के हिसाब से थोड़ा सा इस तरीके से बना रहे हैं। हरा धनिया हमने इसमें डाल दिया है, गैस को तो हमने बंद कर दिया था। और यहाँ पर ये सब्ज़ी हो गई है हमारी तैयार। एक बार पूड़ी के साथ में aloo ki sabji को अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छी लगती है। और बनाएंगे कासी फल। तो आधा किलो मैंने कासी फल लिया है जिसे मैंने धोकर काट कर इस तरीके से तैयार कर लिया है। इसका छिलका आपको नहीं हटाना है। अब इसको।
जल्दी बनाने के लिए आप इसको उबाल लेना। यदि आप कढ़ाई में बनाओगे ना तो वो थोड़ा सा ड्राई बनती है, और यदि आप कुकर में उबाल कर फिर बनाओगे ना तो हल्की सी जैसे कचौड़ी के साथ में मिलती है ना वैसी बनती है। थोड़ा सा पानी हमने इसमें डाल दिया आधा कप जितना, और एक से दो सीटी हम इसमें लगा लेंगे, ये जल्दी हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए दो सीटी के बाद में हमने बंद कर दिया था। ये हो गया है। ओवर कुक नहीं करना, मैश नहीं होना चाहिए, बट अच्छे से हो जाना चाहिए। कढ़ाई ली है, कढ़ाई में आपको लेना है ऑयल, दो से तीन चम्मच आपको ऑयल लेना है, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम मेथी दाना और एक छोटी सी दालचीनी की स्टिक आपको लेनी है। और ये हमने एक तेज़पत्ता लिया है, तेज़पत्ते को तोड़कर हम डाल देंगे। और यहाँ पर हमने ली है दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, ये इसमें डाल देते हैं। और थोड़ा सा हमने अदरक लिया है जिसे इस तरीके से काट लिया है, वो इसमें डाल देते हैं। अब इन चीज़ों को आपको लो फ्लेम पर हल्का सा भूनना है। और दो से तीन पिंच हींग और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर। अब मिला लेते हैं इन चीज़ों को। और अब यहाँ पर ये हो गया है। अब जो कासी फल हमने उबाल के रखा था वो इसमें डाल देते हैं। इसका जो पानी होता है ना, जो उबालते वक्त डाला था हमने, वो आपको हटाना नहीं है, इसे में आपको ऐड करना है। फ्लेम को कर देना लो और एक मिनट तक अभी इसको होने देना। उसके बाद में हम इसमें मसाले डालेंगे। तो मसालों में सबसे पहले एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम है लाल मिर्च पाउडर, और कलर के हिसाब से हम यहाँ पर थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड करेंगे। तो यहाँ हमने लिया है एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा आमचूर पाउडर। थोड़ा सा खट्टा रहता है ना तो अच्छा लगता है टेस्ट। और इसमें आपको डालना है नमक स्वाद अनुसार, सफ़ेद नमक लिया है, और एक चौथाई से भी कम आपको लेना है काला नमक। सफ़ेद नमक उसी हिसाब से लेना क्योंकि थोड़ा सा इसमें काला नमक भी डलता है। और अब इसमें जाएगी एक चम्मच चीनी, जो कि इसको बनाएगी खट्टा मीठा कासी फल। और आधा चम्मच कसूरी मेथी ऐसे ही क्रश करके आप इसमें डाल देना। और आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा आपको इसमें डालना है गरम मसाला। और अब आपको इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है और तीन से चार मिनट तक पकाना है। तीन से चार मिनट में आप खुद ही देखेंगे इसका जो पानी रहता है ना, जो ग्रेवी, वो खुद ही ठीक होने लगती है मसालों की वजह से। और जो खुशबू आती है ना, वो तो जब आप बनाओगे तब पता चलेगा। लो फ्लेम पर ही पकाना है इसको, तो कुछ ही मिनट में ही बनकर तैयार हो जाती है। तो इस तरीके से जो आपको ये सब्ज़ी का टेक्सचर आ जाए, ऑयल आपको सरफेस पर दिखने लगे, तो ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है। और आप चाहें तो हल्का सा मैश कर सकते हो, वरना जो आप इसमें मसाले डाल देते हो फिर मिक्स करते हो तो ये हल्का सा मैश खुद ही हो जाती है। तो यहाँ पर ये तैयार हो गई है। लास्ट में डाल दिया हमने हरा धनिया। तैयार हो गई है हमारी पूरी स्पेशल कासी फल की खट्टी मीठी सब्ज़ी।
बनाएंगे गोभी मटर आलू की सब्ज़ी। तो उसके लिए यहाँ पर आपको चाहिए फूल गोभी, आलू है, यहाँ ये मटर है। सब्ज़ी को हमने धोकर काट कर पहले से तैयार करके रख लिया है। यहाँ पर हमने ली है कढ़ाई। कढ़ाई में आपको लेना है दो बड़े चम्मच ऑयल, गर्म हो जाएगा। आधा चम्मच आपको लेना है जीरा और दो पिंच हींग इसमें जाएगी और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। फ्लेम को लो ही रखना और यहाँ पर हम ये गोभी मटर आलू डाल देते हैं। स्वाद अनुसार नमक, और इसमें पानी की ज़रूरत नहीं होती है, गोभी में काफ़ी पानी होता है। मिक्स कर लेते हैं इन चीज़ों को और फ्लेम को आपको लो ही रखना है। मान लीजिए आप सब्ज़ी बना रहे हैं और वो पकी नहीं है तो फिर आप उसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं और इसे आप ढकने से पहले एक मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लेना, यानी हल्का सा भून लेना, तो सब्ज़ी खिली खिली बनती है। ढक देते हैं इसे। फ्लेम को आपको लो ही रखना है और बीच बीच में आप इसको एक दो बार चेक भी कर सकते हो। तो यहाँ पर ये सब्ज़ी हमारी हो गई है। आप देखेंगे आलू, गोभी, मटर बिल्कुल अलग-अलग है, कुछ भी मैश नहीं हुआ है और सब्ज़ी पक भी अच्छे से गई है, आलू भी अच्छे से हो गए हैं। गोभी चेक कर लेते हैं, गोभी भी अच्छे से हो गई है। अब यहाँ पर इसमें मसाले ऐड करेंगे तो फ्लेम को लो कर देना। दो हरी मिर्च ली है बारीक कटी हुई, वो डाल देते हैं इसमें। आधा चम्मच धनिया पाउडर और अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच से थोड़ा सा कम आमचूर पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। कलर के लिए हम थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च का डाल देते हैं और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और इसमें आपको डालना है आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐसे ही डाल देना क्रश करके हाथों से। और ये और अब आपको इन चीज़ों को अच्छे से इस तरीके से मिक्स करना है। देखिए इस तरीके से चलाना उसको कि चीज़ें मैश ना हो, ऐसे नहीं करना, इस तरीके से उठाते हुए और इस तरीके से इसे खिले खिले बने सब्ज़ी। गोभी आलू की सब्ज़ी तो सभी घर में बनाते हैं, मसाले भी वही होते हैं, बस बनाने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है, वही मसालों को यूज़ करने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है। मसाले आप किसी भी सब्ज़ी में लास्ट में डालोगे ना तो जो खुशबू है और जो टेस्ट है ना वो दोनों ही चेंज हो जाते हैं। इस तरीके से मिक्स करने के बाद में दो तीन मिनट इसको भूनना, बस सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है। तो तैयार हो गई है हमारी गोभी मटर आलू की सब्ज़ी। ना तो फ्राई करने की ज़रूरत है, ना ही बॉईल करने की ज़रूरत है, डायरेक्ट बनाना, झटपट बन जाती है, टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। सर्व करने से पहले आप इसमें हरा धनिया डाल देना। देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना अपनी गोभी मटर आलू की सब्ज़ी। तो ये वाली सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। अब रायता बना लेते हैं। दही लिया है हमने एक कप, थोड़ा सा इसको हम मिक्स कर लेते हैं। बाकी जो आप रई से रायता बनाते हो तो रई ले सकते हो, थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं।
हम यहाँ पर बनाएंगे तड़के वाला बूंदी का रायता, जो आपने पत्तल वगैरह के साथ में खाया होगा या घर में भी बनता है, अच्छा लगता है। थोड़ा सा नमक डाल देते हैं, सफ़ेद नमक लिया है, थोड़ा सा काला नमक डाल देते हैं और हल्का सा लाल मिर्च पाउडर इसमें डाल देते हैं। अब यहाँ पर तड़का लगाएंगे तो उसके लिए आपको आधा चम्मच से भी कम ऑयल लेना है, ज़्यादा ऑयल नहीं लेना होता है। और इसमें आपका जाएगा जीरा, थोड़ा सा जीरा डाल देते हैं, थोड़ी सी इसमें हम हींग डाल देते हैं। और जैसे ही चीज़ें भुन जाएगी ना तब आप गैस को बंद कर देना। जो लाल मिर्च होती है ना वो लास्ट में डालना है, यदि आप पहले ही डाल दोगे ना तो वो चीज़ें जल जाएंगी। ये भुन गया है, अब इसमें आपको डालना है हल्का सा लाल मिर्च और मिक्स कर देना और फटाफट से इसको इसमें डाल के बंद कर देना। तो यहाँ ही तैयार हो गया है हमारा बूंदी का रायता। लेकिन अभी बूंदी नहीं डाली है तो इसमें थोड़ी सी बूंदी डाल देते हैं, थोड़ा सा हरा धनिया और टेस्टी वाला रायता बन गया। यहाँ ये तैयार हो गया है हमारा तड़के वाला बूंदी का रायता। अब यहाँ पर पूड़ी के लिए आटा लगाते हैं, जितना आटा आप अपने घर में यूज़ करते हैं उतना ले सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालना है और पानी लगा के आपको डो लगा लेना है। अब पूड़ी का आटा लगाने के लिए आपको मेन चीज़ें दो का ध्यान रखना होता है। पहला, पूड़ी का जो आटा रहता है ना उसे आप अच्छे से नीट करना। इससे क्या होता है कि पूड़ी अच्छी फूली फूली बनती है। और आटा होना चाहिए जैसे आप रेगुलर में रोटी के लिए लगाते हो ना, उसे थोड़ा सा टाइट होना चाहिए, ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है वरना उसके जो किनारे होते हैं ना उसमें क्रैक्स आते हैं। नीट अच्छे से करना और ज़्यादा टाइट भी नहीं लगाना, ठीक लगाना। और मसाले वाला आटा तैयार करेंगे। एक कप या एक कटोरी आपको लेना है गेहूं का आटा और उसकी आधी कटोरी या आधा कप आपको लेनी है सूजी, बारीक मोटी जो भी हो वो आप ले लेना। इसमें लेंगे स्वाद अनुसार नमक और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम इसमें जाएगा लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच आमचूर पाउडर और इसमें जाएगी हल्दी थोड़ी सी कलर के हिसाब से और तीन से चार पिंच हींग, थोड़ी सी अजवाइन ऐसे ही क्रश करके इसमें डाल देना, आधा चम्मच गरम मसाला और कसूरी मेथी, बहुत ज़्यादा नहीं लेना, एक छोटा चम्मच और ऐसे ही डाल देना। अब इसको खस्ता करने के लिए एक तो सूजी खस्ता करती है, दूसरा इसमें जैसे हम ऑयल यूज़ करेंगे ना तो इसमें आपको पहले लेना है एक चम्मच रिफाइंड ऑयल और एक ही चम्मच आपको इसमें लेना है घी। हाफ हाफ क्वांटिटी में लेना तो रिज़ल्ट ज़्यादा अच्छा आता है। तो पहले इन चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और जैसे आप पूड़ी का डो लगाते हो ना वैसे ही आपको लगाना है। तो पानी डाल के हम इसका डो लगा लेते हैं। देखिए इसमें हमने सूजी डाली थी ना, तो सूजी क्या करती है, पानी भी अच्छे से एब्जॉर्ब करती है। तो एक साथ ज़्यादा नहीं डाला, बट कंसिस्टेंसी लास्ट में वैसी ही होनी चाहिए डो की जैसी पूड़ी की होती है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप इसका डो लगा लेना और जो रिज़ल्ट आता है ना बहुत अच्छी बनती है इस तरीके से। और आप इसे भी अच्छे से नीट करना, आप चाहते हैं कि जो पूड़ी है वो खस्ता भी बने और फूले भी, तो अच्छे से इसको नीट कर लेना। और पाँच मिनट के लिए आप इसको ऐसे ही रखे रहने देना, हल्का सा ऑयल इसके ऊपर लगा देना ताकि अच्छे से सेट हो जाए।
आप चाहें तो ऑयल की जगह हल्का सा गीला कपड़ा ले लेना, कोई गीला रुमाल, तो फिर इसको पाँच मिनट के लिए आप रख देना। तो पाँच मिनट हो गए हैं, फटाफट से पहले प्लेन वाली पूड़ी बनाएंगे। तो इसके डो को आप हल्का सा नीट कर लेना बनाने से पहले, और फिर इसमें से हम पेड़े तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ ये इस तरीके से ले लेना। आप साइज़ आप अपने हिसाब से थोड़ा बड़े छोटा देख सकते हो, किसी को छोटी छोटी पूड़ियाँ पसंद होती हैं तो वो आप कर सकते हो। तो यहाँ पर इसको हम बेल कर तैयार कर लेते हैं। बेलने में दिक्कत आए तो फिर आप यहाँ पर हल्के से ऑयल का या फिर सूखे आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। और एक जैसा बेलना, और जो ऑयल है ना वो अच्छा गर्म होना चाहिए। जब ऑयल अच्छा गर्म होता है ना, धुआं निकलना चाहिए, मतलब ज़्यादा नहीं कि आग लग जाए। तो उस हिसाब से करना कि ऑयल इतना गर्म हो कि पूरी डालते ही फूल जाए। यदि ऑयल टेम्परेचर कम होगा ना तो फिर पूड़ी नहीं फूलती है। और आप देखेंगे जैसे हमने पूड़ी डाली है ना, तुरंत फूल गई है। तो इसी तरीके से हम पूड़ी बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत आसान है बनाना। फूली फूली पूड़ियाँ बनाने के लिए सिर्फ आपको ऑयल का टेम्परेचर का ध्यान रखना होता है और डो को अच्छे से नीट करना। तो यहाँ पर ये हमने कुछ पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर ली हैं, एकदम परफेक्ट फूली फूली पूड़ियाँ बनी हैं। तो प्लेन हमने बना ली है, मसाले वाली बना लेते हैं। तो इसमें से हमने थोड़ा सा डो जैसे उसमें से लिया था वैसे इसमें से ले लिया है और इसे भी हम बेल कर तैयार कर लेते हैं। यदि ये बेलते वक्त चिपकता है तो फिर आप यहाँ पर सूखे आटे का या फिर ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। इसको ज़्यादा थिक नहीं बनाना, जैसे सिंपली पूड़ी बेलते हो ना वैसे इसको बनाना। और फ्राई करने के लिए इसमें भी आपको एक ही बात का ध्यान रखना है, ऑयल का टेम्परेचर अच्छा होना चाहिए। तो ये भी एकदम फुली फुली बनती है। और ऐसा नहीं है कि आपको स्टार्टिंग में फ्लेम को फुल रखना है, बाद में कम कर देना है इसको क्रिस्पी करने के लिए। क्रिस्पी ही बनती है नॉर्मल फ्लेम पर भी, जैसे पूड़ियाँ तलते हो ना वैसे ही इसको भी बनाना, ये भी फूली फूली बनेगी और खस्ता होगी। लेकिन यदि आपको इसे लंबे समय तक खस्ता रखना है तो इसे आप सेकते ही डायरेक्ट कैसरोल में नहीं रखना, वरना ये उस स्टीम की वजह से सॉफ्ट हो जाती है। तो आप या तो इसे डायरेक्ट सर्व करते जाना या फिर सेक कर आप इसको प्लेट्स में रखते जाना। ये बनेगी एकदम खस्ता, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है इसका। तो हमने बनाई है प्लेन पूड़ी, खस्ता पूड़ी। और जो डो का मैंने मेज़रमेंट बताया है ना, सूजी और आटे का, वही आप रखना। आपको इसमें कहीं भी मैदा यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, रिज़ल्ट अच्छा आएगा। तो आप देखेंगे यहाँ पर ये कलर अच्छा आ गया है, दोनों ही साइड से अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गई है। इन्हें अब हम निकाल लेते हैं। आप कभी-कभी नाश्ते में भी ये पूड़ियाँ अपने घर पर बना सकते हो, मसाला पूड़ी अच्छी लगती है। तो यहाँ पर ये तैयार हो गई है हमारी पूड़ियाँ। अब फटाफट से चीज़ों को सर्व कर लेते हैं। तो ये है जी अपनी kasifali ki sabji, एकदम टेस्टी बनती है, ट्राई ज़रूर करना। और ये है गोभी मटर aloo ki sabji.
और ये है आलू की ग्रेवी वाली सब्ज़ी, तड़के वाला बूंदी का रायता। बहुत अच्छा लगता है ये खाने में। थाली में मीठा ना हो तो कैसे काम चलेगा? तो ये मीठा हो गया थाली में। और ये है जी अपनी मसाला पूड़ी, प्लेन पूड़ी और ये है अपने रोस्टेड पापड़। यहाँ तैयार हो गई है हमारी एकदम परफेक्ट veg thali. ना अनियन का यूज़ है, ना गार्लिक का यूज़ है, जो भी मसाले हैं वो किचन के रेगुलर मसाले हैं। तो इस तरीके से इस होली पर या फिर किसी फेस्टिवल पर अपने घर पर ये ट्राई करना। ये रेगुलर थाली होती है सभी घर की। तो यदि आपको मेरी आज की थाली की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ में। यदि आप चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरीके की आसान रेसिपी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you.